अब जो हम टॉपिक स्टार्ट करने लगे हैं उसका नाम है latent heat of fusion. इसमें फ्यूजन का मतलब है मेल्टिंग और in other words phase transition from solid to liquid. इसमें जो temperature है जहां सॉलिड स्टार्ट होता है मेल्ट होना, वो हमारे पास इस सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट होता है। और इसके रिवर्स प्रोसेस को जिसमें लिक्विड कूल डाउन होकर अपनी स्टेट को चेंज करता है और सॉलिड में कन्वर्ट होता है, वो हमारे पास फ्रीजिंग पॉइंट कहलाता है। डिफरेंट सब्सटेंस के डिफरेंट मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं और इसमें मेल्टिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट एक ही होता है। आई I mean mean, एक स्मॉल सी बाउंड्री है कि अगर उस बाउंड्री से temperature डाउन होता है तो लिक्विड फ्रीज हो जाता है और अगर उस temperature से अप होता है तो वो सॉलिड लिक्विड बन जाता है। Anyway, latent heat of fusion को डिफाइन ऐसे किया जाता है कि heat energy required to change unit mass of a substance from solid to liquid state at its melting point without the change in its state of temperature is called its latent heat of fusion. इसको HF से डिनोट किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपने latent heat of fusion निकालनी कैसे है। मैंने आपको बताया कि इसको HF से डिनोट किया जाता है और ये रेशो होता है delta Q F to the M। इसमें डेल्टा क्यू एफ जो है हमारे पास हीट है और एम हमारे पास मैस ऑफ द सब्सटेंस है। और अगर मैं यहाँ पे डेल्टा क्यू एफ यानी कि हीट को देखूँ तो वो मेरे पास डेल्टा क्यू एफ इक्वल है एम इंटू एच एफ, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में जो है ये डिवाइड हो रहा है, लेफ्ट साइड पे जाके मल्टीप्लाई होगा एच एफ से, तो ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन आ जाएगी। अच्छा, इसके अलावा आपको ये तो पता होगा कि आइस जीरो डिग्री सेल्सियस पे लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। और जो बात आपने याद रखनी है वो ये कि जो latent heat of fusion of ice है वो हमारे पास three point three six into ten to the power five joule per kilogram है, यानी कि हमें three point three six into ten to the power five joule energy required होगी वन के जी आइस को मेल्ट करने में। आए अब इसकी डेरिवेशन को हम देखते हैं कि कैसे latent heat of fusion की वैल्यू को फाइंड किया जा सकता है। इसमें आपने करना यह है कि सबसे पहले आप मैस ऑफ आइस लें जो कि हमारे पास एम के इक्वल है। इसके बाद आप देखें कि हमें टाइम जो लग रहा है, time taken by ice to melt at zero degree Celsius, ठीक है जी, वो हमारे पास इक्वल है टी एफ यानी कि फाइनल टाइम जो कि मेरे पास T two minus T one के इक्वल है, ठीक है जी। आप इस ग्राफ में देख भी सकते हैं कि T two minus T one के इक्वल है और ये गिवन है थ्री पॉइंट सिक्स मिनट्स, ठीक है, ये हमारे पास थ्री पॉइंट सिक्स मिनट है। और जो ज़ीरो से लेके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक हमारा टाइम लग रहा है वो लग रहा है फोर पॉइंट सिक्स मिनट के इक्वल। इसको मैं टी नॉट से डिनोट करता हूँ जो कि T three minus T two के इक्वल है और ये मेरे पास फोर पॉइंट सिक्स मिनट के बराबर होगा, ठीक है। इसमें जो अब चेंज इन temperature है यानी कि हमारे पास जो डेल्टा टी है वो इक्वल है 100 डिग्री सेल्सियस के। और मैंने आपको ये बात जब हम स्केल्स पढ़े थे तो बताया था कि 100 डिग्री सेल्सियस हो और चेंज इन टेम्परेचर हो तो वो 100 केल्विन के भी इक्वल हो सकता है, ठीक है। और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताई कि आइस की 4200 जाउल पर किलोग्राम पर केल्विन होती है, ठीक है। अब इसमें डेल्टा क्यू को हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि डेल्टा क्यू यू नो कि वो M C into delta T के इक्वल है, और आपके पास जो सी और डेल्टा टी की वैल्यू गिवन है तो M into forty two hundred into hundred, तो ये मेरे पास इक्वल होगा M into four point two into ten to the power five. अच्छा, इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि जो हमारे पास रेट ऑफ एब्जॉर्बिंग हीट है, रेट ऑफ एब्जॉर्बिंग हीट का मतलब वही है कि हमारे पास विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो वो हीट की रेशो है टाइम के हिसाब से delta Q over delta T, और हीट एब्जॉर्ब जो हमारे पास टाइम टी एफ में लग रही है, हीट एब्जॉर्ब्ड जो हमारे पास टाइम टी एफ में लग रही है वो इक्वल होगी, जस्ट इसके साथ टी एफ को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि जो डेल्टा क्यू एफ है वो मेरे पास delta Q over T naught into T F. अब यहाँ पे आप इसको टी नॉट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो T F over T naught को आप अलहदा कर लें और आप इस इक्वेशन नंबर वन में से ये देख सकते हैं कि जो हमारे पास डेल्टा क्यू है वो एम इंटू एच एफ के इक्वल है। डेल्टा क्यू एफ जो है वो एम इंटू एच एफ के इक्वल है, और अगर मैं इसको इस जगह पे पुट करूं एम एच एफ को इस जगह पर, तो फिर देखें क्या होता है कि M H F is equal to M into, अब आपको पता है यहाँ पे सी की वैल्यू क्या थी, four point two into ten to the power five into T F over T naught. अब टी एफ और टी नॉट हम इधर देख के आए हैं कि टी एफ था हमारे पास 3.6 मिनट और टी नॉट था हमारे पास 4.6 मिनट। ये एम और ये एम आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो आपके पास जो एच एफ है वो इक्वल रह जाएगा 4.2 into ten to the power five into three point six over four point six, जो कि इक्वल होता है मेरे पास three point two nine into ten to the power five joule per kilograms के। और यूं इस तरीके से आप latent heat of fusion find कर लेते हैं। देखें हमारी वैल्यू और एक्चुअल वैल्यू में 0.07 जाउल पर किलोग्राम जो है वो डिफरेंस है, जो कि बहुत माइन्यूट है। और अगर इस तरह की बड़ी वैल्यू फाइंड करते हुए इस तरह के एरर्स को वैसे भी हम लोग इग्नोर कर देते हैं। तो आई एम श्योर कि आपको अब ये टॉपिक क्लियर होगा। तो अभी तक के लिए इतना ही। See you in the next video.